जितनी Switzerland की total population है उसे ज़्यादा इंडिया इंजिनियर्स प्रोड्यूस कर देता है उसके बाद भी research and innovation में Switzerland नमबर वन पर है Independence के बाद से Republic of India ने zero Nobel laureates प्रोड्यूस कियें in science USA ने 100 प्लस कर दी है A.S.E.R. की report के साब से 83% educated Indians employable ही नहीं है और यह जो सुन्दर पिचाई, सत्या नेदेला की हम बात करते है इन्होंने भी आगे चल के अपनी education बाहर से ही करी है और यह सारी चीज़े जो मैं बोल रहा हूँ ना इसका root cause find out करने के लिए हमें थोड़ा सा पीछे जाना पड़ेगा जब Britishers हमें रूल कर रहे थे तो East India Company के सामने दो major challenges थे एक communication with Indian दूसरा workers और players की बहुत ज़रूती होने फिर Thomas Bevington McCoy ने हमें English Education Act of 1835 दिया जिससे उनके दोनों purpose पूरे हो पहला उनको बंदे चाहिए थे जो चुपचाप desk पे बैठें अपना काम करें, questions ना करें और ज़्यादा creative ना हो Second, communication in English English सबसे ज़्यादा बोले जाने वाली language नहीं है उसके बाद भी English एक language की बज़ाए एक class बन गया इंडिया में Russia, China, France ये सब जगा इतना obsession नहीं है English को लेके जितना इंडिया में poor communication बोला जाता है अगर आपकी English अच्छी नहीं है जबकि English ना आने का मतलब है कि आपको कोई और language आती है 5 साल पुराना iOS भी आज की date में outdated माना जाता है लेकिन इतनी important चीज हमारा education system आज भी बस थोड़े से changes के साथ ऐसे ही चल रहा है हमारा education system में रटने का competition होता है जो ज़्यादा रट लेता उसके ज़्यादा माकसाते है अब 95% जिसके संस्कृत में आये हैं वो भी संस्कृत नहीं बोल पा रहा है और basic history होने के वज़ाए इतनी मोटी-मोटी किताबे हैं history की जिसका कोई मतलब नहीं है अगर आज की date में आपको कुछ भी पता करना आप Google से पता कर लोगे उसके लिए आपको याद करने की ज़रूत नहीं इतना कुछ और ये government school में हर class में English का subject है बारा-बारा साल लगाने के बाद भी लोग English नहीं बोल पा रहे है और बिना किसी बुक को पड़े एक 5 साल का बच्चा सीख लेता है त्युक्कि उसको वैसा environment मिल जाता है A plus B का whole square is equal to A square plus B square plus 2AB इसका real life में क्या use है किसी को नहीं पता ना principal, ना teacher, ना बच्चे बस पढ़ाय चले जा रहे है वो जबता है इसका कुछ मतलब हो पाक गुना अच्छी है, college की वो रटने वाली techniques है और जिन बच्चों के बहुत ज़्यादा number आते है जो चुपा चुपा के exam में लिखते है आप देखो कि जब वो real life में जाते है तो ज़्यादा तर crumble करते हो हर किसी को same syllabus और same चीज़ सिखाई जाती है उनको तो जिन्दिगी पर यही लगेगा ना कि वो तो किसी काबिल ही नहीं है और दुरोना चार ने भी पांडवों को उनकी skill set के हिसाब से उनको चीज़े सिखाई सब को एक ही चीज नहीं सिखा दी और हमारे education system में ज़्यादा options भी नहीं है सबसे उपर science, फिर commerce और सबसे नीचे जाके कही नमबर आता आर्ट का आर्ट लेने वाले को तो लोग इतना हलके में लेते हैं जैसे वो किसी काम कहीं नहीं है हर माबाब को तो engineer a doctor ही बनाना है college वाले अगर extra course रग भी देते हैं और ये अच्छे marks और अच्छी job पाना आपका सपना मन जाता है अब ये सपना पूरा हो जाता है तो बहुत बड़ी है दूसरे को jealous feel करा होगे, नीचा feel करा होगे और इस छोड़ी से उमर में अगर सपना तूड़ जाता है तो self doubt में आ जाओगे इतना बाहर वाले आपको नीचा नहीं समझागे जितना आप खुद की नेजरों में गिर जाओगे आप किसी भी 4-5 successful आदमियों के बारे में सोच के देखिए जिने आप बहुत successful मानते हो या जिनकी तरह life आप जीना चाहते हो मैं ये कह सकता हूँ कि वो इस education system की वज़े से तो successful नहीं होगे चाहे वो जो भी हो धीरू भाई अमानी, विराट कोली, आमिर खान, नरेन मोधी ये सब हमारे इस current education system के trap में नहीं फसे इन्होंने खुद सीखा, खुद educate हुए और खुद आगे बढ़े किसी company के CEO को अगर ये कहा जाए कि आप अपनी company के सारे department में interview दीजे तो कोई guarantee नहीं है कि वो सारे department के interview निकाल लेगा और ये भी हो सकता है कि वो आदे से ज़्यादा department के लिए qualify ना करे, education wise लेकिन वो पूरी company चला सकता तो ये जो एक skill है इसके बारे में बात क्यों नहीं होती लोग अपनी 25% से ज़्यादा जिंदिगी इस current education system में लगा देते ताकि अपने से कम पढ़े लिखे आदमी की company में जाके उसके सपने पूरे कर सके इंडिया का जो current education system है अगर वो इतना ही अच्छा है तो जो भी celebrities हैं, politicians हैं वो अपने बच्चों को बाहर क्यों भेज रहे हैं पढ़ने के लिए in fact politicians के साथ तो ऐसा करना चाहिए जिस area से वो जीते हो उसी area के government college में उनके बच्चों को पढ़ना compulsory हो जाए तब ही वहाँ के government college सुधर सकते है 368 Pune की job के लिए 1.5 lakh graduate और 24,968 post graduate ने apply किया मैं IAS PCS की तो बात नहीं करता हूँ वो तो एक passion की बात होती है लेकिन कुछ लोग 5-6 साल से तयारी कर रहे है कि कोई भी government job मिल जाओने उनसे पूछोगे क्यों ऐसे इतने time से लगे हुए तो एक ही चीज बोलेंगे कि job secure है मतलब आप काम नहीं भी करोगे तो आपको निकाला नहीं जाएगा ये सारी काम चोरी वाली बाते mind में इसी लिए आती है क्योंकि हमारा जो current education system है वो इतना confidence ही नहीं देता है कि हम अपनी skill के दम पे कहीं जाके काम करें और हमें निकलने का डर ना हो मैं आने वाले 10 साल की तो बात ही नहीं कर रहूँ अगर मैं आने वाले 5 साल की भी बात करूँ तो technologies में इतना जादा changes आ जाएगा कि जो आज हम पढ़ रहे हैं जिस skill के हम focus कर रहे हैं पता नहीं वो relevant भी होगी कि नहीं उस समय cloud computing, SEO, digital marketing ये सब jobs पहले exist ही नहीं करती थी हम लोगों को agile होना पड़ेगा नहीं नहीं चीजों को सीखने के लिए open रहना पड़ेगा creative mind लगाना पड़ेगा